हाय हेलो अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, अम्मी अब्बा के दुआ से, अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सब बहुत खुश हैं। आप भी खुश रहना, आबाद रहना। फ्रेंड्स, मेरा न्यू व्लॉग में आपका स्वागत है। ये आके शाम का टाइम, अभी मैं डिनर बनाने जा रही हूँ। हमारे यहाँ हो रहा है बारिश, माशाअल्लाह। अभी आके हो गया है सेवन थर्टी। बनाते बनाते मुझे खाना आधा घंटा के ऊपर तो हो जाएगा। देखना, मैं अभी बनाने जा रही हूँ चिकन और सजना फल्ली की करी। बस हमारे तीनों के लिए ही बना रही हूँ, तो थोड़ा ही बना रही हूँ। थोड़ा सा चिकन और थोड़े से सजना फल्ली है, हमारे लिए आराम से हो जाएगा तीन लोगों के लिए। मैं सिंपल सा रेसिपी, टेस्टी रेसिपी आपसे शेयर करूँगी, देखते रहना। बहुत लोगों को सजना फल्ली पता नहीं है, लाइफ में अभी तक कभी भी खाया नहीं है बोल के मुझे कमेंट करते हैं। ठीक है, साउथ इंडिया में अच्छा सा मिल जाता है, इंडिया में कहीं भी मिल जाता है, लेकिन साउथ इंडियंस ज़्यादा खाते हैं सजना फल्ली को। ठीक है फ्रेंड्स, देख लो, बहुत हेल्थ बेनिफिट्स रहते हैं इसके। पत्ते भी खाते हैं, फली भी खाते हैं, बहुत हेल्दी है ये। आपको इसके बेनिफिट्स चाहिए तो यूट्यूब में सर्च करके देख लेना, परेशान हो जाओगे बेनिफिट्स बेनिफिट्स जानकर इसके। चलो अभी मैं प्याज काट रही हूँ, अभी तैयारी करूँगी। आप लोग बताओ, आप लोग कैसे हैं? कढ़ाई रख लिया फ्रेंड्स। अभी ना मैं ऑलरेडी पापड़ फ्राई करी थी सुबह में, वो वाला ऑयल ही यूज़ कर रही हूँ अभी इसमें। जितना ऑयल ज़रूरत है उतना ऑयल डालूँगी। थोड़ा सा ही सब्जी है हमारा, ज़्यादा लगेगा नहीं। और बाहर बारिश स्टार्ट हो गया फ्रेंड्स, पता नहीं बहुत गर्मी होती है, कभी भी बारिश होता है एक दो टाइम। अदरक लहसुन मसाला पीस के रेडी में रखी थी, वही दिखा रही हूँ। फ्रेश मसाला है, थोड़ा सा यूज़ करी थी, बाकी डब्बे में डाल के रख दी थी ना, वही है ये। आजकल थोड़ा थोड़ा मसाला करके ही पीस रही हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है एकदम ज़्यादा मसाला पीस के रखने का। देखना अच्छा सा प्याज गोल्डन कलर में आने के बाद एक टीस्पून भर के अदरक लहसुन मसाला डाल दूँगी। घर का पीसा हुआ फ्रेश मसाला, अच्छा सा खुशबू रहता है। आप चाहिए तो हरी मिर्ची भी काट के डाल सकते हो छोटे छोटे पीसों में, मैं नहीं डालती हूँ। मैं लाल मिर्ची का इस्तेमाल ज़्यादा करती हूँ ना, तो हरी मिर्ची डालती हूँ ना तो हम लोगों को तीखा ज़्यादा हुआ था, बच्चे नहीं खा पाते, इसलिए जितना ज़रूरत है हमको उतना लाल मिर्ची पाउडर से ही हो जाता है। अदरक लहसुन अच्छा सा फ्राई होने के बाद चिकन डाली हूँ। चिकन डाल के दो मिनट फ्राई कर लूँगी।
अदरक लहसुन में फ्राई होना चाहिए अच्छा सा चिकन। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे सजना फली। सजना फली को धो के रख लिया, देखना पानी में डुबा के रखी थी। तीन बार धो लिया था इसको छील के अच्छा सा। देखो अच्छा सा फ्राई हो गया अदरक लहसुन मसाला अभी ऐड कर दिया मैं। सजना फली, मुनगे फली, हम लोग मुनगे फली बोलते हैं यार इसको। टेस्टी टेस्टी मुनगे फली, बहुत अच्छा लगता है मुनगे फली का सब्ज़ी। थोड़ा सा सॉल्ट और हल्दी पाउडर डाल देंगे इसी टाइम में, डाल के अच्छा सा भून लेंगे। मैं तो चिकन को, मटन को ना हर सब्ज़ी में डालने का कोशिश करती हूँ, क्योंकि बच्चे मेरे सब्ज़ियाँ खाते नहीं हैं तो मैं चिकन, मटन कुछ भी डालती हूँ ना तो मेरे बच्चे खा लेते हैं इसलिए। साथ ही साथ मैं दूध भी गर्म कर रही हूँ। दूध गर्म करने रख दिया। अभी ये, अभी दूध गर्म करेंगे ना तो सोने जाने तक ठंडा हो जाता है तो फ्रिज में रख सकती हूँ, इसलिए गर्म करने रख दिया। और मैं चूल्हा भी साफ़ कर रही हूँ, साथ ही साथ मुझे ना चूल्हा क्लीन चाहिए यार। ये कुछ भूनते हैं तो मसाले वगैरह पड़ के ना ख़राब हो जाता है चूल्हा, इसलिए मैं तुरंत साफ़ कर लेती हूँ, तभी मुझे अच्छा लगता है खाना बनाने में। माशाल्लाह देखना हमारा सब्ज़ी ना कितना अच्छा लग रहा है देखने में। अच्छा सा भुने गया मसाला, अदरक लहसुन मसाला भी फ्रेश था ना, बहुत अच्छा खुशबू आ रहा था। अभी इसमें डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर, बहुत अच्छा सा नरम हो गया। मुनगे फली भी नरम हो गया और चिकन भी नरम हो गया। अच्छा सा भुने थे ना, इसलिए। अभी इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल के पानी डाल देंगे। जितना ज़रूरत है पानी उतना डाल के धीमे आंच पे रख के पका देंगे। मैंने पहले ही नमक टेस्ट करके देख लिया, नमक परफेक्ट था, सब परफेक्ट था, बस और थोड़ा नरम होना बाकी है। अब इसमें पानी ऐड कर देंगे ना तो पक जाएगा।
दोनों बच्चे के लंच बॉक्सेस भी खाली कर रही हूँ अभी। बर्तन धो के रख लूँगी। देखना बिस्किट पैकेट डाली थी, खा के नहीं आया। ऐसे ही आ जाता है मेरा बच्चा। अब ना बास्केट गंदा भी करके लेके आया, अभी धोना भी है उसको। चलो जब तक सब्ज़ी बनते रहेगा तब तक मैं जल्दी जल्दी से ना क्या बोलते बर्तन धो लूँगी। साथ ही साथ काम हो जाएगा मेरा। बाहर खूब बारिश हो रहा है, दिखाऊँगी मैं आपको। अशरफ दिखाएगा आपको, मैं बर्तन धोते रहूँगी, अशरफ दिखाएगा। बहुत बारिश हो रहा है। सारे बर्तन को रगड़ दूँगी, फिर सिंक क्लीन करके सारे बर्तन सिंक में डाल के फिर खंगाल के रख दूँगी। माशाल्लाह देखो फ्रेंड्स कितना अच्छा बारिश हो रहा है। अशरफ का हाथ था वो, अशरफ हेल्प कर रहा है मुझे वीडियो बनाने में। और देखना मैं सारे बर्तन रगड़ लिया ना, अब ये सारे बर्तन सिंक क्लीन करके सारे वापस कर दूँगी, एकदम फटाफट खंगाल दूँगी। जितने भी बर्तन हो आसान तरीका यही है धोने का कि बर्तन में जूठा नहीं रहना चाहिए। क्लीन बर्तन को सिंक में डाल के और गीला करके रख देना थोड़ी देर, उसके बाद आप रगड़ के धोगे ना, इतना आसान लगता है आपको, बिल्कुल मुश्किल नहीं लगता बर्तन धोना। एक बार ट्राई करके देखो। भीगे हुए बर्तन को रगड़ना भी बहुत आसान है और खंगाल के रखना भी बहुत आसान है, टाइम बच जाता है। मैं तो ऐसे ही करती हूँ क्योंकि मुझे बहुत सारे बर्तन आते हैं। मुझे कम से कम टब भर के ना तीन टब तो हर रोज़ धोना पड़ता है। मुझे आलस नहीं लगता, मैं आराम से कर लेती हूँ, आदत हो गया।
और एक आदत है मेरा, मैं किचन में खाना बनाते टाइम ही किचन के सारे काम करने का कोशिश करती हूँ। जैसे बर्तन धो लिया और कुछ सामान डिब्बे में खाली हो गया, वो भर के रख लिया और फ्रिज में कुछ चीज़ें ना रखने का होता है और कुछ चीज़ खाली करके फ्रिज खाली करने का होता है, क्योंकि स्पेस भी तो फ्रिज में चाहिए। ऐसे काम मैं कर लेती रहती हूँ। अभी देखना मेरे बच्चे जा रहे हैं ईशा का नमाज़ पढ़ने के लिए, लेकिन बारिश हो गया तो फुल। अभी इतना बारिश हो रहा था, जाना मुश्किल हो गया था बच्चे को। फिर बच्चे थोड़ा इंतज़ार किया, फिर आके घर में ही नमाज़ पढ़ लिया। बच्चे तो रेडी हो गए थे, लेकिन गेट बंद था, उनको पता नहीं था इतना बारिश हो रहा बोल के। माशाल्लाह फ्रेंड्स, देखना ग्रेवी सूखने आ रहा है और ज़्यादा सुखाएँगे नहीं, बस थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए हमें।
बहुत टेस्टी टेस्टी सिंपल सा सब्ज़ी बन गया। अदरक लहसुन मसाला का अलावा कुछ नहीं डाले थे। देखा ना आप मसाले, मिर्ची, हल्दी, नमक। और टेस्ट में तो ये बहुत अच्छा था। ज़रूर आप भी ट्राई करो, आपके पास सजना फली अवेलेबल है तो अच्छा लगेगा आपको। मुझे बताना कमेंट करके आपको कैसा लगा। माशाअल्लाह देखना कितना अच्छा लग रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट ब्लॉग में फिर से मिलूँगी। तब तक अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना। अस्सलाम वालेकुम।